Jai Hind साथियों, नमस्कार। मैं गणित विषय गुरुकुल से Ajay Soni स्वागत करता हूं आप सभी का। आज के लेक्चर में हम लोग दो एग्जाम्पल लेंगे छोटे मोटे रैंक ऑफ अ मैट्रिक्स के ऊपर, जिसमें हम लोग Normal Form निकालेंगे। Normal Form किस तरीके से निकालते हैं, Normal Form को ही हम लोग Canonical Form कहते हैं, किस तरीके से रैंक इसकी निकालते हैं, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने इसकी डेफिनेशन भी आपको समझाई है। उस वीडियो को जरूर देख लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। उस वीडियो को देखने के बाद, उस लेक्चर को देखने के बाद आप इस लेक्चर को देखिए, ताकि आप लोगों को रैंक ऑफ अ मैट्रिक्स के एग्जाम्पल किस तरीके से सॉल्व किए जाए, Normal Form में आइडेंटिटी मैट्रिक्स में बदल के किस तरीके से हम रैंक निकाल पाए, ये आपको बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। बहुत अच्छे से आप सभी को समझ में आ जाएगा। सोल्यूशन में स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे एक क्वेश्चन लिखा है, find the rank of a matrix. Rank निकालना है हमें मैट्रिक्स की। दो छोटे छोटे मैट्रिक्स मैंने लिए हैं। पहले हम कुछ वीडियोस में छोटे छोटे मैट्रिक्स लेंगे, छोटे छोटे सिंपल सिंपल मैट्रिक्स को सॉल्व करेंगे। उसके बाद आगे के वीडियोस में हम लोग भारी भरकम मैट्रिक्स की रैंक कैसे निकाली जाए, फोर रो फोर कॉलम बड़े बड़े मैट्रिक्स को डील करेंगे। यहाँ पे हम छोटे छोटे मैट्रिक्स को समझ रहे हैं। ये समझने के बाद आप बड़े बड़े एग्जाम्पल्स को आसानी से समझ भी पाएंगे और उनकी रैंक भी निकाल पाएंगे। पहला जो मैट्रिक्स आपको दिया है उससे आप उसे आप ए लेटर से डिनोट कर दीजिए, one two three four five six two one two. अभी जो मैंने इसके पहले का लेक्चर बनाया है उसमें ये मैंने जो फॉर्मुलेट किया है, ये जो आपके डायग्राम है इसे ऑलरेडी रखा है वहाँ पे, उसी के आगे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए, हमको Normal Form इस तरीके से बदलना है, यानी आइडेंटिटी मैट्रिक्स लेकर आना है। One zero zero one zero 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 one zero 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 one zero zero one zero, इस तरीके से हमारा चलते चले जाएगा। तो ये जो हमारा है आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, वन लेकर आएंगे, वन के नीचे के जितने भी जीरो लाना है रो ट्रांसफॉर्मेशन का उपयोग करके लाना है। वन है, वन के बाजू के जितने भी जीरो लाना है कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन का उपयोग करके लेकर आना है। तो इसी चीज को समझते हुए, इस फॉर्मूले का उपयोग करते हुए हम रैंक निकालेंगे। वन सबसे पहले मुझे वन चाहिए तो वन तो ऑलरेडी है यहाँ पे। ये चार और दो की जगह मुझे जीरो लाना है, तो ये चार आर टू पे है और ये जो टू है वो आर थ्री में है। R one R two R three, तो मुझे are to को चेंज करना है और आर थ्री को चेंज करना है। तो are to को चेंज करेंगे तो are to चार के जगह जीरो लाना है तो माइनस करना पड़ेगा। कभी भी याद रखिए, माइनस या प्लस करते समय सहारा वन का उस एलिमेंट को जिसको आप जीरो बना रहे हैं उसके करस्पॉन्डेंस बराबर में कहीं वन है क्या, वन देखिए कहां पर आर वन में है, तो सहारा वन का यानी आर वन का। आर थ्री को चेंज करेंगे, आर थ्री में हम जीरो बनाएंगे, आर थ्री माइनस टू करेंगे, सहारा किसका वन का यानी आर वन का। तो इस तरीके से आपका फार्मूला जनरेट होता चले जाएगा, यानी आपको दिक्कत नहीं जाएगी। ज्यादातर विद्यार्थियों को, ज्यादा से ज्यादा बच्चों को कहाँ पे दिक्कत आती है, सिर्फ इस फार्मूले को बनाने में। फिर इसको हम रटते हैं, बार बार याद करते हैं। मैथमेटिक्स कोई रटने की तो चीज़ है नहीं जिसे हम रटेंगे, फार्मूले याद करेंगे, कितने मैट्रिक्स का कर लेंगे, है ना। तो हमको सिर्फ ये सारी चीज़ें याद आना चाहिए। One two three R one को हम चेंज नहीं कर रहे, R one as it is रहेगा।
ऑब्वियसली चार में से चार जाएंगे। इस, इस फार्मूले में यदि हम उपयोग करते चले R two minus four R one का उपयोग करेंगे तो are to की वैल्यू कितनी है four minus four, R one की वैल्यू है one, four minus four is zero. R two और आर वन की पहली पहली वैल्यू ले ली, इनकी दूसरी दूसरी वैल्यू इस फॉर्मूले में डालते चलो। दूसरी वैल्यू है फाइव माइनस ये फोर, आर वन की दूसरी वैल्यू है टू, तो पांच में से आठ गए माइनस तीन। फिर आखिरी की वैल्यू डालो सिक्स माइनस फोर और आर वन की वैल्यू है बेटा थ्री, आर वन की वैल्यू है three, six minus four into ये थ्री, तो छः में से बारह गए, आपके बच रहे हैं माइनस सिक्स। उसी तरीके से हम लोग यहाँ पे भी करेंगे तो ऑब्वियसली ये तो जीरो हो जाएगा। R three minus R three minus two R one लेंगे, आर थ्री की पहली एलिमेंट कर लिए, पहला पहला एलिमेंट लेंगे, दूसरा दूसरा एलिमेंट लीजिए, दूसरा एलिमेंट है one minus two, R one का एलिमेंट है टू, तो आंसर है two, one minus four answer is minus three. उसके बाद लास्ट टू वाला एलिमेंट डालिए, टू माइनस टू और आर वन का जो एलिमेंट है वो थ्री है, तो two minus six is minus three, sorry two minus six is minus four, so यहाँ पे लिखा है हमने माइनस फोर। वन और नीचे के जीरो मिल गए, देखिए इस डायग्राम का उपयोग करते हुए। अब बाजू के जीरो लेकर आना है, यानी जो कॉलम है टू और थ्री को जीरो बनाना है, तो टू और थ्री कहाँ पर है भाई, सी टू सी थ्री में, तो सी टू को यूज करना है, सी टू माइनस टू करेंगे तब जाके जीरो होगा। माइनस या प्लस कर देने समय सहारा वन का, वन कहाँ पर है बराबर वन, देखिए सी वन में है इसलिए C one. C three, C three को चेंज करेंगे, सी थ्री माइनस थ्री सहारा किसका वन का, यानी सी वन। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि आपको वन टू थ्री के जगह अभी हम लोगों ने सी वन को चेंज नहीं किया है तो C one as it is रखो, टू थ्री के जगह तो जीरो ही आना है, क्योंकि हम उसे जीरो बनाने के लिए ले रहे थे। तो जब आप इसे फॉर्मुलेट करेंगे, यदि मैं यहाँ पे लिख के दिखाऊँ, ठीक है, तो C three minus four example three C one को इस फॉर्मूले में यदि आप सी थ्री की वैल्यू रख रहे हैं, सी थ्री की वैल्यू है थ्री माइनस ये थ्री और सी वन की पहली वैल्यू वन, तो one three minus three answer कितना आ रहा है आपका जीरो। तो उसी तरीके से यहाँ पे भी जीरो मिला है आपको, ठीक है। बाकी आगे के जीरो होने के कारण सी वन की वैल्यूज जीरो होने के कारण, सी वन यदि जीरो है, सी वन की वैल्यू ये दो जीरो होने के कारण सी थ्री ही रह जाएगा और सी टू ही रह जाएगा। अगर सी वन सी सी वन की वैल्यू जीरो है तो आपके पास सिर्फ सी टू और सी थ्री रह जाएगा। तो सी टू और सी थ्री के ये एलिमेंट एज it is रहेंगे, minus three minus six minus three minus four. अब हमें माइनस थ्री के जगह बेटा देखो यहाँ पे वन चाहिए, वन के नीचे जीरो और आगे हम लोगों ने जीरो बना लिए। अब यहाँ पे मुझे वन चाहिए तो ये माइनस थ्री के को मैं डिवाइड कर दूंगा, तो ये माइनस थ्री are to में है तो मैं are to को ही डिवाइड कर रहा हूँ माइनस थ्री से, are to को डिवाइड कर दिया माइनस थ्री से, तो किस तरीके से बनेगा, ये बनेगा one zero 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 zero, ये हो जाएगा वन और ये हो जाएगा आपका टू।
और नीचे आएगा आपका minus three minus four. One आ गया, वन के नीचे मुझे जीरो लाना है तो रो ट्रांसफॉर्मेशन करना है, माइनस थ्री को जीरो बनाना है तो माइनस थ्री कहाँ पर है, आर थ्री में है, तो आर थ्री चेंज होगा, यहाँ पे माइनस है तो प्लस लेंगे, सहारा वन का, वन है are to में। तो इस तरीके से आप देखते चले तो आपको मैट्रिक्स आसानी से मिलता चले जाएगा। इसी ट्रिक्स का यूज करना है, शुद्ध हिंदी में आपको समझा रहा हूं मैं, और इसी को समझ के सारे के सारे मैट्रिक्स इसी तरीके से हल करना है। बीएससी का हो, Engineering maths हो, बीएससी ऑनर्स हो, है ना, Upsc mathematics optional हो, कोई भी लेवल का मैथ्स हो, किसी भी लेवल का मैट्रिक्स हो, इसी तरीके से सॉल्व करना है, बहुत आसानी से आपको आंसर मिलेगा। One two as it is रहेगा, ये जीरो हो जाएगा क्योंकि हम सिर्फ आर थ्री को चेंज कर रहे हैं, तो R one R two as it is, जिसको चेंज कर रहे हैं सिर्फ उसकी वैल्यू बदलेगी, जिसको चेंज नहीं कर रहे R one R two as it is रहेगा। लास्ट में माइनस फोर, इस वैल्यू को देखेंगे, आर थ्री की यह वैल्यू है माइनस फोर, इस फार्मूले के अनुसार प्लस थ्री है इंटू are to है, are to की वैल्यू है माइनस थ्री, तो minus four minus nine, answer is minus thirteen. ठीक है, तो माइनस फोर थ्री थ्री ज़ा नाइन ऑब्वियसली, और it is minus thirteen. Okay, one उसके नीचे जीरो आ गया है, अब टू को जीरो बनाना है, तो जब हम बाजू में जीरो बनाते हैं, वन के बाजू में जाते हैं तो कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन, तो टू को जीरो बनाएंगे तो कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन का उपयोग करेंगे। टू कहाँ पर है, सी थ्री में, तो सी थ्री माइनस टू, सहारा वन का, वन कहाँ पर है, सी टू में है, सी टू। तो यहाँ पे देखिए बच्चों ये किस तरीके से हो रहा है, one zero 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 one, ये भी हो गया जीरो, ये जीरो है, माइनस थर्टीन ही रहेगा। माइनस थर्टीन के जगह अब मुझे वन लेकर आना है, वन के नीचे जीरो, बाकी के जीरो, वन के नीचे जीरो, आगे जीरो, वन के नीचे जीरो, आगे। अब मुझे यहाँ पे वन बनाना है, तो वन कैसे बनाऊंगा मैं, माइनस थर्टीन को डिवाइड कर दूंगा आसानी से, तो आर थ्री में आएगा R three divided by minus thirteen, तो आपको वैल्यू मिल जाएगी one zero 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 one zero zero one. तब आप इसे देखिए, it is look like I R form, actually तीन रो तीन कॉलम का है, तो इसे हम I three कहेंगे। तो I three यदि है तो रैंक कितनी है, रैंक हो गई इसकी तीन। दिए हुए मैट्रिक्स को आइडेंटिटी मैट्रिक्स में बदल रहे हैं, Normal form में बदल रहे हैं, कितने रो कितने कॉलम का मैट्रिक्स मिलेगा आइडेंटिटी मैट्रिक्स, उस पर डिपेंड होगी आपकी रैंक। तो तीन रो तीन कॉलम का आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, इसलिए इसकी रैंक है तीन। अगला प्रश्न हम लोग यहाँ पे ये वाला जल्दी से यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं, इसे मैं मिटा देता हूँ। अगला प्रश्न है हमारा one two three one four two two six five.
वन एलिमेंट तो ऑलरेडी है इस डायग्राम के अनुसार, इस फॉर्मुलेट के अनुसार वन है, वन हमारे पास है। वन के नीचे जीरो लाना है, यानी आर टू और आर थ्री को बदलना है। आर टू और आर थ्री को बदलेंगे। आर टू को कैसे बदलेंगे, R two minus R one कर देंगे सिंपल। आर थ्री में क्या करेंगे, R three minus two R one करेंगे, सहारा वन का, इक्वल्स टू आपको क्या मिल रहा है, one two three, R one as it is रहेगा, जो चेंज हो रहा है सिर्फ उसी को चेंज करेंगे, बाकी as it is. R two और आर थ्री चेंज हो रहे हैं तो इन दोनों की जगह हम जीरो बनाने के लिए ट्रांसफॉर्मेशन लिए थे, तो यहाँ पे जीरो ही आना है। बाकी आप इस फार्मूले में बाकी वैल्यूज डालते चले, R two minus R one पहली तो आ गई आपकी, दूसरी ले लो, आर टू की दूसरी वैल्यू है फोर, आर वन की वैल्यू है टू, चार में से दो गए, सिंपल हम लोग R two minus R one, चार में से दो गए दो, दो में से तीन गए माइनस वन। अब इस फार्मूले के अनुसार R three minus two R one पहली तो आ गई, दूसरा एलिमेंट है आर थ्री का सिक्स माइनस टू और आर वन का एलिमेंट है टू, तो टू। इस फार्मूले में पहला पहला, दूसरा दूसरा, तीसरा तीसरा एलिमेंट डालते चलो, वैल्यू डालते चलो, तो आपको आंसर मिलते चलेगा। तो छः में से चार गए, आंसर आ गया दो, पाँच माइनस दो और वैल्यू है तीन, आर वन की थ्री, पाँच में से छः गए माइनस वन। अब ये टू और थ्री को जीरो बनाना है, टू और थ्री कहाँ पर है, सी टू और सी थ्री में है, सी टू और सी थ्री को चेंज कर रहे हैं, सी टू माइनस टू सहारा वन का यानी C one, C three minus three सहारा वन का यानी again C one, is equals to, यहाँ पे हम सॉल्व कर देते हैं, वन पहला कॉलम एज इट इज रहेगा, दूसरे कॉलम में ऑब्वियसली जीरो हो रहा है, और इनके आगे के एलिमेंट्स यानी सी वन दोनों के दोनों जीरो है, तो यदि आप जीरो जीरो डालते जाएंगे तो C two C three as it is रहेंगे, इसलिए two minus one, two minus one as it is है हमारे पास। अब मुझे टू के जगह वन चाहिए, तो टू के जगह यदि मुझे वन चाहिए तो यहाँ पे are to में are to को मैं टू से डिवाइड कर देता हूँ, तो यहाँ पे मिल जाएगा वन जीरो जीरो और ये जीरो जीरो, ये हो जाएगा वन, ये माइनस वन बाई टू और ये टू और ये माइनस वन। इस तरीके से वन मिल गया। वन के नीचे एलिमेंट जीरो लाना है, अगेन रो ट्रांसफॉर्मेशन, वन के नीचे जीरो लाना है तो रो ट्रांसफॉर्मेशन, आर थ्री, ये टू कहाँ पर है, आर थ्री में, तो आर थ्री को चेंज कर रहे, आर थ्री माइनस टू सहारा वन का यानी आर वन का, सॉरी are to का, जिसे आर टू प्लस माइनस करते समय, यानी कि प्लस माइनस इसलिए कर रहे हैं ताकि जीरो एलिमेंट बने। जीरो बनते समय सहारा वन का वन ढूंढना उसके करस्पॉन्डेंस में कहाँ पर है और इसको ले लेना, और वो वन ऐसा होना चाहिए एक्चुअल में जिससे आपकी आने वाली जो रो या कॉलम है उसमें आपका फर्क नहीं पड़ना चाहिए, मैट्रिक्स बिगड़ना नहीं चाहिए।
तो ये one zero zero as it is रहेगा, जीरो जीरो, ये वन और ये minus one by two. R one R two as it is as it is रहेंगे क्योंकि हम आर थ्री को चेंज कर रहे हैं। तो आर थ्री में तो जीरो है, ये भी तो जीरो ही हो जाएगा। और लास्ट एलिमेंट में थोड़ा सा हम वैल्यू पुट करके देखते हैं, आर थ्री की लास्ट वैल्यू है minus one, minus two, R T R two की वैल्यू है minus one by two, minus minus plus हो जाएगा, minus one, two two cancel, plus one, answer मिल रहा है जीरो, यहाँ पे आंसर आ गया जीरो। अब मुझे वन के नीचे जीरो लेकर आना है तो आ गया है मेरा, वन के बाजू जीरो लेकर आना है यानी माइनस वन बाई टू को जीरो बनाना है। तो ये minus one by two actual कहाँ पर है, सी थ्री में है। तो सी थ्री को क्या करूंगा मैं, प्लस वन बाई टू सहारा किसका, वन का, यानी सी टू का। तो इसे मैं इस तरीके से लेकर आऊंगा, one zero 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 one, ये तो जीरो हो जाएगा, जीरो जीरो जीरो। अब यहाँ पे देख पा रहे होंगे बच्चों आप कि जितने भी छूटे हुए जो एक्स्ट्रा के जीरो है उन्हें छोड़ दो, एक्स्ट्रा के जीरो इनको छोड़ दो। तो कितने रो कितने कॉलम का छिपा हुआ आइडेंटिटी मैट्रिक्स यहाँ पे नजर आ रहा है, टू रो टू कॉलम का आइडेंटिटी मैट्रिक्स यहाँ पे नजर आ रहा है, जिसे हम आई टू जीरो जीरो इस फॉर्म पे लिखेंगे, यानी it is a normal form. Definition आप जरूर देखिए, पहला वीडियो जरूर देखिए और दूसरा वीडियो देखिए। तो यदि आपने पहले दो वीडियो देखे तो 99% है कि आप पूरे के पूरे नॉर्मल फॉर्म खुद से कर पाएंगे, लेकिन फिर भी मैं चार पांच वीडियो जरूर बनाऊंगा। इसके बाद मैं बहुत बड़े बड़े मैट्रिक्स को सॉल्व करूंगा नॉर्मल फॉर्म के, ठीक है। तो उसको भी आप देख लीजिएगा, बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएंगे, बहुत आसान है। बीएससी मैथमेटिक्स, इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स ऐसा कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है और सारी चीज़ आसान है। ठान लो, मान लो, करना है, कर दिखाना है तो सब कुछ आसान है, बनाया तो इंसान नहीं है तो सब आसान है, ठीक है। तो यहाँ पे रैंक है, एक ही रैंक है बेटा टू, क्योंकि टू रो टू कॉलम का आइडेंटिटी मैट्रिक्स अपने पास है। जो भी मैट्रिक्स आपको दिया है उस मैट्रिक्स को आप नॉर्मल फॉर्म में बदले और ये देखें कि कितने रो कितने कॉलम का आइडेंटिटी मैट्रिक्स आपको प्राप्त हो रहा है, कितना मिल रहा है आइडेंटिटी मैट्रिक्स कितने रो कितने कॉलम का, तो वो आपकी रैंक हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का ये जो लेक्चर है, मैंने फर्स्ट लेक्चर के जस्ट बाद ये सेकंड लेक्चर मैंने बनाया है। एक ही वीडियो में मैं पूरे एग्जाम्पल्स नहीं डाल सकता था, काफ़ी लेंदी हो जाता है, तो बच्चे हमारे आगे देखते नहीं है एकदम चालीस चालीस पचास मिनट के वीडियो, ठीक है। आजकल सब कुछ फास्ट चाहिए, दो मिनट में मैगी, दो मिनट में चैटिंग, दो मिनट में सब कुछ समझ में आ जाए, तो सारा दो दो मिनट वाला काम चल रहा है, ठीक है, सब कुछ फास्ट हो गया है। तो हालांकि मेरा जो प्रश्न है, मुझे जो बोलना है वो यह है कि जो आप जहाँ पे आपको घाई करनी है वहाँ पे घाई करनी है, लेकिन जहाँ पे जैसे सीखने की बात आती है, पढ़ने की बात आती है, तो वहाँ पे घाई नहीं करनी है किसी भी चीज़ में। तो आज का लेक्चर यहीं तक, अगले लेक्चर में मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। साथियों, जाने से पहले एक चीज़ और कहना चाहूँगा, यदि आज का लेक्चर आपको अच्छा लगा है, समझ में आया है, तो ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों तक शेयर करें, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। मिलेंगे अगले वीडियो में, धन्यवाद।